भारत के बिहार राज्य में जन्मे वशिष्ठ नारायण सिंह, जिन्होंने एल्बर्ट आइंस्टाइन की थ्योरी को चैलेंज किया था, बड़े महान व्यक्ति थे। लेकिन सिस्टम की नाकामी और राजनीतिक लापरवाही के कारण भारत के महान गणितज्ञ के साथ जो हुआ, ऐसा किसी के साथ ना हो। और इससे ज़्यादा दुर्भाग्य की बात यह है कि हमें सिलेबस में महान वैज्ञानिक एल्बर्ट आइंस्टाइन के बारे में तो पढ़ाया जाता है, लेकिन हमारे वशिष्ठ नारायण सिंह जैसे महान गणितज्ञ के बारे में सिलेबस में कोई स्थान नहीं है। दोस्तों, ये हमारी शिक्षा प्रणाली की कमी ही तो है कि जिन महान व्यक्तियों के बारे में हमें पढ़ाया जाना था उनसे लोग अवगत नहीं हैं। महान गणितज्ञ वशिष्ठ नारायण सिंह जी का जन्म 2 अप्रैल 1942 में बिहार के बसंतपुर गांव में हुआ। पिता कांस्टेबल की जॉब करते थे और पांच बहन भाइयों वाला ये परिवार एक मध्यम आय होने की वजह से गरीबी में जी रहा था। लेकिन वशिष्ठ नारायण सिंह के अंदर एक विलक्षित प्रतिभा थी। वो पढ़ने में बहुत इंटेलिजेंट थे और गणित के प्रति उनका रुझान बहुत अधिक था। जब वो पांचवी क्लास में थे तो अपने से बड़ी क्लास के गणित के सवाल हल कर दिया करते थे। 1961 में उन्हें पटना यूनिवर्सिटी में दाखिला लिया और उनके पहुंचने के बाद कुछ ऐसा हुआ जिसने पटना यूनिवर्सिटी के नियमों को बदल कर रख दिया। बीएससी फर्स्ट ईयर में वो अपने अध्यापक से ऐसे सवाल पूछा करते थे जिसमें अध्यापक भी अटक जाते थे और कई बार जब अध्यापक उनके सवालों का सही जवाब नहीं देता था तब भी वो अपने अध्यापक पर गुस्सा हो जाते थे। एक दिन अध्यापक वशिष्ठ नारायण सिंह जी की शिकायत लेकर प्रिंसिपल के पास पहुंचे और प्रिंसिपल डॉक्टर नागेंद्र नाथ ने सोचा कि क्यों ना वशिष्ठ नारायण सिंह जी को सबक सिखाया जाए। डॉक्टर नागेंद्र नाथ ने, जो खुद मैथमेटिक्स के प्रोफेसर थे, एक ऐसा प्रश्न पत्र तैयार किया जिसको सॉल्व करना एक सामान्य विद्यार्थी के बस की बात नहीं थी, क्योंकि उसमें दिए गए सभी प्रश्न सिलेबस से बाहर थे। लेकिन वशिष्ठ नारायण सिंह जी ने उन सभी प्रश्नों को न केवल हल किया बल्कि हर सवाल को अलग-अलग तरीके से हल करके दिखाया, जिससे उनकी विलक्षित प्रतिभा के बारे में पता चला। फिर प्रिंसिपल ने एक निर्णय लिया कि बीएससी फर्स्ट ईयर में होते हुए भी उन्हें बीएससी फाइनल ईयर के एग्जाम देने की अनुमति मिली और कॉलेज के दूसरे साल में ही उन्होंने एमएससी फाइनल ईयर का एग्जाम देकर एक कीर्तिमान स्थापित कर दिया और उन्होंने एमएससी में भी टॉप किया। वशिष्ठ नारायण सिंह जी की इस विलक्षित प्रतिभा के बारे में जब कैलिफोर्निया यूनिवर्सिटी के प्रोफेसर जॉन कैली को पता चला तो 1965 में अपने खर्चे पर जॉन कैली वशिष्ठ नारायण सिंह जी को अपने साथ अमेरिका ले गए और फिर वशिष्ठ नारायण सिंह जी ने 1969 में कैलिफोर्निया से पीएचडी की डिग्री हासिल की और उनके नाम के साथ डॉक्टर वशिष्ठ नारायण सिंह लिखा जाने लगा। पीएचडी करने के बाद वशिष्ठ नारायण सिंह स्पेस ऑर्गेनाइजेशन नासा में अपोलो अंतरिक्ष यान के डिवीज़न में काम करने लगे और जिस समय अंतरिक्ष यान अपोलो को छोड़ा जा रहा था उस समय वहां के कंप्यूटर खराब हो गए। तो वशिष्ठ नारायण सिंह जी ने मैनुअल कैलकुलेशन के आधार पर ये सारे के सारे काम को कंप्लीट किया और जब कंप्यूटर ठीक हुए तो एक कैलकुलेशन को जब कंप्यूटर की कैलकुलेशन से मैच किया तो वशिष्ठ नारायण सिंह जी द्वारा की गई कैलकुलेशन एकदम सटीक बैठी। 1973 में उन्होंने शादी कर ली और वापस अमेरिका जाकर सेटल हो गए। उनका स्वभाव धीरे-धीरे चिड़चिड़ा होता जा रहा था। जब मनोचिकित्सक द्वारा उनकी बीमारी के बारे में चेक किया गया तो पता चला कि वो अर्ली स्टेज सिनोफीनिया से पीड़ित हैं और उनकी दवाई शुरू हुई। लेकिन इसके बारे में उन्होंने पत्नी को नहीं बताया। एक दिन जब वो दवाई ले रहे थे तब पत्नी को उनकी मानसिक बीमारी के बारे में पता चला और 1974 में वो भारत वापस आ गए। और भारत वापस आते वक्त वो अपने साथ 10 बक्से भरकर अमेरिकन पुस्तकें लेकर आए, जिनका वो निरंतर अध्ययन करते रहे। भारत आने के बाद उन्होंने आईआईटी कानपुर, आईआईटी बॉम्बे और आईएसआई कोलकाता में प्रोफेसर की नौकरी की। दिन प्रतिदिन उनका स्वभाव चिड़चिड़ा होता जा रहा था, जिसके चलते पत्नी से उनके संबंध खराब हुए और पत्नी ने उनको छोड़ने का फैसला किया और अपने मायके चली गई। फिर 1976 में उनका अपनी पत्नी से डाइवोर्स हो गया, जिसके चलते उन्होंने खाना पीना छोड़ दिया और उनकी मानसिक हालत दिन प्रतिदिन खराब होती गई। ऐसे में परिवार ने उनको मेंटल हॉस्पिटल में दाखिल करा दिया और कुछ समय बाद 1990 में जब उनके पिता की मृत्यु हुई तो वो मेंटल हॉस्पिटल से पिता का क्रियाक्रम करने के लिए वापस आए और उसके बाद कभी लौटकर मेंटल हॉस्पिटल नहीं गए, क्योंकि उनकी हालत में बहुत अधिक सुधार हो चुका था। और एक दिन अपने भाई अयोध्या सिंह, जो आर्मी में थे और उनकी पोस्टिंग पुणे में हो गई थी, उनके साथ ही पुणे में जाकर रहने लगे। और एक दिन अपना चेकअप कराने के लिए जब वो ट्रेन से रांची के लिए निकले तो वो बीच में ही गायब हो गए। उनके बारे में कोई खोज खबर नहीं मिली। उन्नीस सौ चौरानवे में रांची के लिए निकले वशिष्ठ नारायण सिंह जी जो गायब हुए थे, वो 4 साल बाद अपनी पत्नी के गांव के पास के कूड़ेदान में मिले। नासा से लेकर भारत के अलग-अलग कॉलेज में प्रोफेसर के रूप में काम करने के बाद वशिष्ठ नारायण सिंह जी बहुत फेमस हो चुके थे, जिसकी वजह से इस घटना को वहाँ के पास के लोकल न्यूज़पेपर ने छापा। जब लोकल न्यूज़पेपर में ये खबर फैल गई तो वहाँ की सरकार उनकी हालत जानने के लिए मजबूर हुई। डॉक्टर वशिष्ठ नारायण सिंह जी की जब मानसिक हालत बिगड़ने लगी तो परिवार के लोगों ने उन्हें बेंगलोर के मेंटल हॉस्पिटल में दाखिल करा दिया। उसके बाद दिल्ली के institute of human behaviour and allied science में उनका कई दिन तक इलाज चला। दिल्ली में इलाज हो जाने के बाद जब वशिष्ठ नारायण सिंह जी ठीक हो गए तो सन 2009 में वो अपने गांव वापस आ गए और वहां पर उन्होंने उन किताबों का अध्ययन करना शुरू कर दिया जो वो अमेरिका से अपने साथ लाए थे। और फिर 14 नवंबर 2019 को उस महान गणितज्ञ की मृत्यु हो गई। उनकी मृत्यु हो जाने के बाद उनका शरीर सरकारी अस्पताल के बाहर दो घंटे तक सरकारी एम्बुलेंस का इंतज़ार करते देखा गया और जब ये फोटो सोशल मीडिया पर वायरल हुई तब सरकार ने उनके पास सहायता पहुंचाई और राजकीय सम्मान के साथ उनको श्रद्धांजलि दी गई। दोस्तों, डॉक्टर वशिष्ठ नारायण सिंह जी की तुलना महान गणितज्ञ जॉन एफ नैश से की जाती थी और जॉन एफ नैश भी अर्ली स्टेज सिनोफीनिया से पीड़ित थे। बस अंतर इतना है कि उनका ठीक से इलाज किया गया और वो ठीक हो गए, जबकि ये सुविधाएं वशिष्ठ नारायण सिंह जी को नहीं मिली। निकम्मा प्रशासन, कमज़ोर सुविधाएं और पारिवारिक समस्याओं के चलते एक ऐसा व्यक्ति हमारे देश ने खो दिया जिसके अंदर योग्यता थी भारत के नाम को पूरे विश्व में रोशन करने की, और दुर्भाग्यवश ऐसे व्यक्ति के अंतिम समय में उसके शव को एम्बुलेंस तक नहीं मिल पाई। कमज़ोर सुविधाएं और निकम्मे प्रशासन के चलते भारत के होनहार लोग आज विदेशों में काम करने के लिए मजबूर हैं। दोस्तों, वशिष्ठ नारायण सिंह जी के जीवन के परिचय के बारे में ये जानकारी हर भारतीय के साथ शेयर करें ताकि वो भी जाने कि अल्बर्ट आइंस्टाइन जैसा व्यक्ति हमारे भारत में भी था और आगे हम ऐसे व्यक्तियों की हमेशा कदर करें। तो आइए हम लोग मिलकर देश के प्रशासन से ये गुहार लगाएं कि देश की प्रतिभा को देश में लाएं और देश के हर महान व्यक्ति के बारे में हमें सिलेबस में पढ़ाएं।